नमस्कार दोस्तों, अभी भी मौसम विभाग की तरफ से मध्य प्रदेश को लेकर एक रेड अलर्ट, हाई अलर्ट जारी किया गया है। मध्य प्रदेश के इन जिलों में जो है ना अगले 24 से 48 घंटों के दौरान भारी से भारी बारिश के संकेत। जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश में जो है पूरी तरह से 24 से 48 घंटों के दौरान मौसम बदलने वाला है और बताया जा रहा है कि दोस्तों इंदौर, रीवा और साथ में उज्जैन और शहडोल, जबलपुर, भोपाल, सागर के साथ अशोकनगर और गुना जिले में भारी से भारी बारिश होने की संभावना जताई जा रही है। अगले दो से चार दिनों के दौरान कहां पर कितनी बारिश होगी, अगर आप मध्य प्रदेश में कहीं पर भी रहते हैं ना तो इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, चैनल को लाल वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में घंटे के आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिए और हमें कमेंट करके बताइए कि आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं, यानी कि आप मध्य प्रदेश में कहां पर रहते हैं, कमेंट करके जरूर बताइए। तो दोस्तों आपको पता होगा मध्य प्रदेश पूरी उमस भरी गर्मी से बेहाल है और मानसून बीते कई दिनों से रूठा हुआ है। इसके चलते ही मौसम के तेवर पूरी तरह से तीखे हो गए। बताया जा रहा है कि पिछले चौबीस घंटों के दौरान सैंतीस पॉइंट सात डिग्री पर मौसम जो है तापमान पहुंच गया। ये जो है काफी ज्यादा सालों का रिकॉर्ड टूटा है और बताया जा रहा है कि मौसम विभाग के मुताबिक अगले दो से चार दिनों के दौरान काफी ज्यादा मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा। दोस्तों आपको पता होगा कई जगहों पर जो है चालीस के ऊपर भी तापमान चला गया है और मौसम विभाग के मुताबिक आज जो है बंगाल की खाड़ी में हवाओं के ऊपरी हिस्से पर चक्रवात बनने की संभावना, इससे मानसून एक्टिव होगा और पूरे एमपी यानी मध्य प्रदेश में झमाझम बारिश का दौर शुरू हो सकता है। मौसम विभाग ने कहा कि दक्षिण पूर्वी राजस्थान में हवाओं के ऊपरी भाग में फिलहाल एक चक्रवात सक्रिय है, इसके ऊपर से जो है प्रदेश के कुछ हिस्सों में बारिश हो सकती है और कुछ जगहों पर बिजली गिरने की भी आशंका है। मौसम विभाग के रिपोर्ट के मुताबिक दोस्तों ग्वालियर, चंबल, इंदौर, रीवा, उज्जैन, रीवा और साथ में शहडोल, जबलपुर, भोपाल, सागर के साथ ही अशोकनगर और गुना जिले में कहीं कहीं पर बौछारें और भारी से भारी बारिश की संभावना जताई है। वहीं दोस्तों शहडोल और जबलपुर संभाग में भी बिजली चमकने और साथ में अठारह किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चलने की भी संभावना जताई है और कई जगहों पर दोस्तों भारी बारिश और बिजली चमकने के भी अनुमान बहुत ही ज्यादा देखने को मिलने वाले हैं। तो दोस्तों मैं आपको पूरी जानकारी बताऊंगा, उससे पहले बात करते हैं आज के घर बैठो जीतो इनाम में। तो आज का सवाल है दोस्तों, आपके पास कौन से कंपनी का फोन है? Vivo, Oppo, Redmi, Realme, Nokia, Samsung, Apple या अन्य कौन सी कंपनी का आपके अभी हाथ में फोन है, कमेंट करके बताइए। और कमेंट करने वाले लकी विनर को मिल सकता है तीन महीने के लिए Jio, Airtel, Idea, Vodafone recharge बिल्कुल फ्री। तो जल्दी से कमेंट कर दीजिए। तो दोस्तों मौसम विभाग ने अगले चौबीस घंटों में कहीं कहीं पर हल्की तो कहीं कहीं पर भारी बारिश की संभावना जताई है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो अगले दो दिनों में तेज बारिश का अनुमान जताया जा रहा है, यानी कि पूरे बारिश का सिलसिला ना जो तेज बारिश होगी वो दो दिन के बाद ही देखने को मिलेगी। और बताया जा रहा है कि एक सौ उनसत्तर पॉइंट सात मिलीमीटर बारिश दर्ज की जा चुकी है, जो कि सामान्य बारिश से लगभग सोलह फीसदी ज्यादा है। मौसम विभाग के अनुमान के मुताबिक अगले अड़तालीस घंटों के दौरान जो है ना मध्य प्रदेश के बैतूल, हरदा, अनूपपुर, डिंडोरी और साथ में दोस्तों देवास, शाजापुर, मंडला, सिवनी, धार, उज्जैन और बालाघाट जिलों के अलावा रीवा संभाग के अलग अलग हिस्सों में भारी बारिश दर्ज की जा सकती है। इसके अलावा दोस्तों जबलपुर, इंदौर, भोपाल और साथ में ग्वालियर और चंबल संभागों में भी जो है हल्की से भारी बौछारें पड़ने के अनुमान है। दोस्तों खंडवा में भी जो है अगले चौबीस अड़तालीस घंटों के दौरान मौसम बदलेगा। चौबीस घंटों के दौरान छत्तीस के करीब तापमान रहेगा दोपहर के समय, लेकिन आने वाले शुक्रवार, शनिवार, रविवार, सोमवार को भारी बारिश के साथ बिजली चमकने के अनुमान बहुत ही अधिक देखने को मिलेंगे हमें मध्य प्रदेश के खंडवा में। वहीं दोस्तों देवास ज़िले की बात करें तो देवास में आज भारी से भारी बारिश होने के संकेत और अभी भी कई जगहों पर बारिश हो रही है और उसके बाद दो दिन काफ़ी ज़्यादा बादल छाए रहेंगे और बताया जा रहा है कि आने वाले शनिवार, रविवार, सोमवार, मंगलवार को भारी से भारी बारिश होंगी। वहीं दोस्तों राजगढ़ की बात करें तो राजगढ़ में भी अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान भारी से भारी बारिश के संकेत जताए जा रहे हैं और बताया जा रहा है कि अगले चौबीस घंटों के दौरान राजगढ़ में जो है छिटपुट के साथ अच्छी बारिश के संकेत और भी ज़्यादा होंगे। और दोस्तों बात करें अगले ज़िले की तो मैं आपको बता दूँ राजगढ़ के साथ साथ शाजापुर की बात करें तो शाजापुर में भी दोस्तों अगले चौबीस घंटों के दौरान भारी से भारी बारिश तो नहीं, लेकिन छिटपुट बारिश ज़रूर होगी। लेकिन शनिवार से जो है ना अगले शनिवार से भारी बारिश के संकेत बहुत ही अधिक देखने को मिलेंगे। सीहोर की बात करें दोस्तों, सीहोर में तीन दिनों तक बारिश के हालात बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि सीहोर में काफ़ी ज़्यादा जगहों पर गर्मी पड़ रही है। लेकिन दोस्तों अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान सीहोर का भी मौसम बदलने वाला है और बताया जा रहा है कि सीहोर में भी बारिश से भारी बारिश के संकेत हमें देखने को मिल सकते हैं। और दोस्तों बात करें रायसेन की तो रायसेन में आज भारी बारिश के संकेत जताए जा रहे हैं। अगले चौबीस घंटों से रायसेन का मौसम बदलेगा और भारी बारिश में तब्दील होगा। और बताया जा रहा है कि दोस्तों अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान भारी बारिश एक बार होकर थोड़ी धीमी पड़ जाएगी, लेकिन उसके बाद जो है फिर से वापस भारी बारिश के संकेत हमें देखने को मिल सकते हैं। वहीं दोस्तों बात करें अगले छिंदवाड़ा की तो छिंदवाड़ा में जो है अगले चौबीस घंटों के दौरान मौसम अचानक बदलेगा और भारी से भारी मौसम में तब्दील होगा, यानी कि काफ़ी ज़्यादा बारिश जो है छिंदवाड़ा में हमें देखने को मिलेगी। लगातार आठ दिनों तक दोस्तों जो है छिंदवाड़ा में भारी बारिश के संकेत हमें देखने को मिल सकते हैं। वहीं दोस्तों बात करें इंदौर ज़िले की तो इंदौर में जो है ना अगले चौबीस घंटों के दौरान पूरी तरह से मौसम बदलेगा। आज छिटपुट बारिश हो रही है, लेकिन दो दिनों तक जो है बारिश में थोड़ी कमी आएगी, बादल छाए रहेंगे, मौसम थोड़ा सा शुष्क होगा, लेकिन आने वाले शनिवार और रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार को भारी बारिश के साथ बिजली चमकने के अनुमान बहुत ही अधिक हमें देखने को मिलने वाले। भोपाल ज़िले की बात करें दोस्तों, भोपाल में तीन दिनों तक बादल काफ़ी ज़्यादा छाए रहेंगे और काफ़ी ज़्यादा जो है गर्मी जैसा मौसम है, लेकिन आने वाले शनिवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार को छिटपुट के साथ अच्छी बारिश होगी और बताया जा रहा है कि अगले गुरुवार को भारी से भारी बारिश होने के संकेत जताए जा रहे हैं। कटनी ज़िले की बात करें तो कटनी में दो दिनों तक छिटपुट बारिश के संकेत बहुत अधिक है, लेकिन तापमान छत्तीस के ऊपर रहेगा और बताया जा रहा है कि अगले दो से चार दिनों के बाद जो है ना भारी से भारी बारिश होगी और मौसम अचानक बदलेगा। दोपहर के समय में भी जो है तापमान लगभग तैंतीस और पैंतीस के अंदर अंदर आ जाएगा, यानी कि काफ़ी ज़्यादा गर्मी से राहत मिलेगी। मंदसौर ज़िले की बात करें दोस्तों, मंदसौर में तीन दिनों तक भारी गर्मी का प्रकोप रहेगा, बहुत ही ज़्यादा बादल छाए रहेंगे, लेकिन बारिश की कमी बहुत ही ज़्यादा है और यहाँ पर बताया जा रहा है कि तीन दिन के बाद ही जो बहुत ही अच्छी बारिश होगी। आने वाले रविवार को दोस्तों भारी बारिश के संकेत जताए जा रहे हैं और रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार तक बहुत ही अच्छी बारिश होगी, यानी कि दोस्तों बारिश के संकेत बहुत ही अधिक है। दतिया ज़िले की बात करें दोस्तों, दतिया में भी जो तीन दिनों तक भारी गर्मी का प्रकोप रहेगा, बादल भले ही छाए रहेंगे लेकिन भारी गर्मी रहेगी। आने वाले शनिवार और रविवार, सोमवार को बहुत ही अच्छी बारिश और बिजली चमकने के अनुमान बहुत ही अधिक है, जिससे मौसम पूरी तरह से पलट जाएगा और ठंडा और सुहावना मौसम होने की उम्मीद बहुत ही अधिक है। ग्वालियर ज़िले की बात करें दोस्तों, ग्वालियर में भी काफ़ी ज़्यादा जगहों पर तीन दिनों तक बादलों की आवाजाही के साथ भारी गर्मी पड़ेगी और बताया जा रहा है कि चालीस और इकतालीस के करीब तापमान रिकॉर्ड किया जाएगा। आने वाले शनिवार, रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार को छिटपुट के साथ कुछ जगहों पर भारी बारिश के संकेत भी ग्वालियर ज़िले में हमें देखने को मिलेगा।
भिंड जिले में दोस्तों तीन दिन के बाद ही बहुत ही अच्छी बारिश देखने को मिलने वाली है और बताया जा रहा है कि भिंड में जो है ना छिटपुट के साथ अच्छी बारिश जो है तीन दिन के बाद लगातार चलने वाली है। छतरपुर जिले की बात करें दोस्तों, छतरपुर में तीन दिनों तक भारी गर्मी का प्रकोप रहेगा, लेकिन आने वाले शनिवार और फिर जो है सोमवार, मंगलवार, बुधवार को काफ़ी अच्छी बारिश हमें देखने को मिल सकती है। वहीं दोस्तों बताया जा रहा है कि मध्य प्रदेश में अभी भी झमाझम बारिश के संकेत बहुत ही अधिक है और मध्य प्रदेश में अगले अड़तालीस घंटों के दौरान पूरी तरह से मौसम बदलने वाला है और मानसून की गतिविधियां बहुत ही अधिक देखने को मिलेगी। और बताया जा रहा है कि दोस्तों मध्य प्रदेश में जो है वर्तमान में दक्षिण पूर्वी राजस्थान पर एक हवाओं के ऊपर भाग का एक चक्रवात बना हुआ है, जो कि बताया जा रहा है कि बंगाल की खाड़ी में हवाओं के ऊपरी भाग में चक्रवात बनने की संभावना, जिसके बाद जो है अगले 24 घंटों के दौरान मध्य प्रदेश में झमाझम बारिश का सिलसिला शुरू होने के अनुमान है। इसके बाद दोस्तों बताया जा रहा है कि तीन दिन के बाद मध्य प्रदेश में फिर से मानसून सक्रिय हो जाएगा। इधर विभाग ने जो है काफ़ी ज़्यादा जगहों पर जो है भारी बारिश के संकेत भी दे दिए और मौसम विभाग ने जो है कई जगहों पर ग्वालियर, चंबल, संभाग को छोड़कर इंदौर, रीवा, उज्जैन और साथ में शहडोल, जबलपुर, भोपाल, सागर के साथ ही अशोकनगर और गुना जिले में कहीं कहीं पर बौछारें और भारी बारिश की संभावना जताई है। वहीं दोस्तों शहडोल और जबलपुर संभाग में भी बिजली चमकने और गिरने के साथ ही अठारह किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने और काफ़ी ज़्यादा जगहों पर बारिश होने के संकेत जताए। और वहीं दोस्तों बताया जा रहा है कि धार, उमरिया, रीवा, मलाजखंड, इंदौर, गुना में भी जो है अगले 24 घंटों के दौरान काफ़ी ज़्यादा बारिश रिकॉर्ड की जाने वाली है। यानी कि दोस्तों काफ़ी ज़्यादा जगहों पर तो बारिश हो रही है और बताया जा रहा है कि अगले चौबीस घंटों के दौरान भी भारी से भारी बारिश के संकेत जताए जा रहे हैं। और मानसून के दोस्तों शिथिल होने से वातावरण में नमी आई है, यानी कि मानसून पूरी तरह से रुक गया था। और मौसम विभाग के मिली जानकारी के मुताबिक जो है ना सागर छिंदवाड़ा में एक मिलीमीटर बारिश अभी भी हुई है और उज्जैन शाजापुर में भी बूंदाबूंदी हुई और राजधानी का अधिकतम तापमान भी सैंतीस पॉइंट पाँच डिग्री से नीचे जो है दर्ज किया गया अभी की लेटेस्ट अपडेट के मुताबिक। और दोस्तों न्यूनतम तापमान जो है पच्चीस पॉइंट पाँच डिग्री सेल्सियस भी जो है रिकॉर्ड हुआ है राजधानी भोपाल में। मौसम विभाग के मुताबिक दोस्तों बताया जा रहा है कि कई स्थानों पर जो अभी भी बारिश का सिलसिला लगातार जारी है और इन जिलों में भारी से भारी बारिश के संकेत भी जताए जा रहे हैं। वो जिले हैं दोस्तों मौसम विभाग की रिपोर्ट के मुताबिक ग्वालियर, चंबल, इंदौर, रीवा, उज्जैन और साथ में शहडोल, जबलपुर, भोपाल, सागर के साथ ही अशोकनगर, गुना जिलों में काफी ज्यादा बारिश के संकेत जो है अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान हमें देखने को मिल सकते हैं। वही दोस्तों मध्य प्रदेश में जो है लगातार मौसम बदलता जा रहा है और भोपाल, होशंगाबाद, उज्जैन, इंदौर समेत मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों में भारी से भारी बारिश होने के संकेत। अरब सागर से लगातार आ रही नमी और विभिन्न स्थानों पर बने वेदर सिस्टम के कारण मध्य प्रदेश में बारिश में लगातार जो है तेजी से गतिविधियां देखने को मिल रही है और बताया जा रहा है कि चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान राजधानी भोपाल समेत मध्य प्रदेश के कई स्थानों पर भारी बरसात हो सकती है। भोपाल में, होशंगाबाद, उज्जैन में, इंदौर में, ग्वालियर और चंबल संभाग के जिलों में तो कहीं कहीं पर गरज चमक के साथ काफी अधिक बारिश देखने को मिल सकती है। और मौसम विभाग के मिली ताजा जानकारी के मुताबिक दोस्तों बताया जा रही है सुबह आठ बजे से जो है मौसम पूरी तरह से बदलने वाला है और बताया जा रहा है कि दोपहर के समय जो है कई जिलों में जो है चालीस से जो तापमान रिकॉर्ड किया जा रहा है वो लगभग गिरकर पैंतीस के नीचे भी आने के संकेत और भी ज्यादा हमें देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज का मौसमी सिस्टम। अगर आप मध्य प्रदेश में रहते तो इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए और हमें कमेंट करके बताइए कि आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गाँव या शहर में रहते हैं, यानी कि आप मध्य प्रदेश में कहाँ पर रहते हैं, कमेंट करके जरूर बताना। तो वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।